हेलो गाइस, बहुत सारे सवाल आते हैं कि सर हमारा चैनल जो है वो अभी चार हज़ार घंटे पूरे करने वाला है या सब्सक्राइबर्स पूरे होने वाले हैं, तो YouTube पे मोनेटाइजेशन जब रिव्यू के लिए चैनल जाएगा मोनेटाइजेशन के लिए, तो क्या-क्या चेक होता है और किस तरह से रिव्यू होता है। तो आज की वीडियो में YouTube की कंप्लीट पॉलिसीज़ के अकॉर्डिंग आपके चैनल का रिव्यू किस तरह से होता है, क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे देखी जाती हैं, वो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। देखो गाइज, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने 400 वीडियोस डाले हैं रिव्यू में जाने से पहले, तो YouTube आपकी 400 की 400 वीडियोस चेक करेगा, रिव्यू करेगा, तो ऐसा नहीं होता है। सिर्फ कुछ कुछ चीज़ें होती हैं जिनका ध्यान YouTube रखता है और उन्हीं को वेरीफाई करता है, उन्हीं को चेक करता है। तो बात कर लेते हैं सबसे पहले आपके चैनल की मेन थीम की। सबसे पहले YouTube चेक करता है आपके चैनल की थीम कि आपकी जो वीडियोस हैं कहीं वो मिक्स्ड कंटेंट तो नहीं है। आज तुमने सॉन्ग डाला है, कल को गेम डाल रहे हो, परसों तुम कुकिंग डाल रहे हो, फिर टेक डाल रहे हो। ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए आपके चैनल पे। सिर्फ एक कैटेगरी, एक ही डायरेक्शन में, एक ही थीम पे काम करो। फॉर एग्जांपल, मैं बहुत सी वीडियोस में बोल चुका हूँ, जो भी मूवीज़ के चैनल होते हैं जैसे स्टार गोल्ड, जी सिनेमा, वहाँ पे हमेशा ही मूवीज़ ही आती हैं, एक ही थीम पे वो चलते हैं। कोई स्पोर्ट्स चैनल होता है उस पर सिर्फ स्पोर्ट्स ही आती हैं, एक थीम पे चलता है। कोई न्यूज़ चैनल है वहाँ पे न्यूज़ ही आती है, वहाँ सीरियल नहीं लगते हैं, एक ही थीम पे चलते हैं। सिर्फ उसी, बिल्कुल उसी तरह आपको अपना चैनल बनाना है, एक ही थीम आपके चैनल की होनी चाहिए। इस चीज़ को YouTube ज़रूर चेक करता है। अभी के डेट में क्या हो रहा है, सब जग, सब सब लोग यूट्यूबर्स टिकटॉक बना रहे हैं, चाहे वो कुकिंग वाला है, चाहे वो टेक है, चाहे वो रोस्ट है, चाहे वो कुछ भी है, कॉमेडी है, कुछ भी है। तो ये गलत बात है भाई, थीम से मत भटको, वो लोग मोनेटाइज हो चुके हैं, आप लोग ऐसी गड़बड़ मत करो, अपने थीम पे फोकस करो, एक ही डायरेक्शन में अपनी वीडियोस, एक कंटेंट अपना दो, ठीक है। दूसरी चीज़ जो YouTube चेक करता है गाइज, वो करता है मोस्ट अपलोडेड, जो मोस्टली रिसेंटली अपलोडेड वीडियो होती है उसको चेक करता है YouTube आपके वीडियो, आपके चैनल को रिव्यू करते हुए। जो रिसेंटली आपने दो तीन वीडियोस शुरू की डाली होती हैं, नई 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 वाली जो कल परसों में डाली हुई हैं, उनको रिव्यू करेगा, ठीक है। तो उनको बहुत अच्छे से रखो। जब भी आप Monetization के लिए रिव्यू में जाने वाले होते हो ना, तो इन चीज़ों को जो उस टाइम जो वीडियोस डालते हो बहुत अच्छे से संभल के और related to topic keywords add करके सब चीज़ें प्रॉपरली डालो। सब पे डिटेल वीडियोस मेरे चैनल पे बनी हुई हैं। फिर भी किसी को कोई दिक्कत आती है उस चीज़ की तो मुझे मैसेज करो इंस्टाग्राम पे, मैं आपको वीडियो का लिंक खुद निकाल के दूंगा, भाई इस वीडियो को देख, तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो दो पॉइंट हमारे डिस्कस हो चुके हैं। सबसे पहले YouTube चेक करता है आपके चैनल की मेन थीम को, फिर रिसेंटली अपलोडेड वीडियोस को, तीसरे नंबर पे जिस पे सबसे ज़्यादा व्यूज़ आपके चैनल पे आए हैं।
यूट्यूब चेक करता है most viewed videos of your channel, सबसे ज़्यादा व्यूज़ आपको किस वीडियो पे आए हैं उस वीडियो को ज़रूर चेक करेगा यूट्यूब, ठीक है। उसमें कोई गलत काम नहीं होना चाहिए कि तुमने किसी दूसरे ही कीवर्ड से या किसी अलग ही सिस्टम से जुगाड़बाजी करके वो चुराए हुए हैं कहीं से। जैसे कोई मतलब टॉपिक तुम बना रहे हो करेले का और तुमने वहाँ पे डांसर्स और सेलिब्रिटीज़ के नाम, बॉलीवुड स्टार्स के नाम ऐड कर रखे हैं और उस चक्कर में तुम्हारे करेले पे व्यूज़ आ रहे हैं, तो वो गलत हो जाता है। वैसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, मिसमैच चीज़ें नहीं होनी चाहिए, वीडियो बहुत अच्छी से होनी चाहिए आपके चैनल के ऊपर। तो तीसरी चीज़ जो मैंने बताई वो होती है सबसे ज़्यादा व्यूज़ जिस पे आते हैं वो वीडियो आपकी बिल्कुल ओके। कम्युनिटी जो पॉलिसीज़ हैं कम्युनिटी गाइडलाइंस की और कॉपीराइट की, उनको फॉलो करते हुए उनके अंडर वो वीडियो होनी चाहिए, उसको यूट्यूब ज़रूर से चेक करता है गाइस। इसके बाद बात आती है आपके चैनल के ऊपर सबसे ज़्यादा वॉच टाइम का ज़रिया क्या है, उसको यूट्यूब वेरीफाई करता है। जी हाँ, आपके वीडियोस, आपके चैनल पे जो वॉचिंग आवर्स आ रहे हैं वो सबसे ज़्यादा कहाँ से ट्रैफिक आपको मिला है, क्या आपने कहीं वो परचेज़ तो नहीं किया है, ऑर्गेनिक है, या फिर आपने परचेज़ परचेज़ कर रखा है कोई, मतलब ऐसी चीज़ों, ऐसे मतलब जो कम्युनिटी गाइडलाइंस के अगेंस्ट चीज़ें रहती हैं। बहुत से तरीके हैं व्यूज़ बढ़ाने के, वॉच टाइम लेने के। तो अगर आप कम्युनिटीज़ से बाहर, उन पॉलिसीज़ से बाहर जाके आपने वो इकट्ठा कर रहा होगा तो उस चीज़ को भी एक बार ज़रूर यूट्यूब नज़र मारता है। और आखिर में जो आपके चैनल पे चेक होता है वो है आपके वीडियोस का मेटा डाटा, जिसको हम बोलते हैं थंबनेल, टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन, सब चीज़ें उसके अंदर आती हैं। कहीं आप मतलब ज़्यादा क्लिक बेट, मतलब क्लिक बेट तो तुम करो, पर ये नहीं हो सकता ना कि अंदर तुमने क्रिकेट दिखाया है और बाहर तुम परांठे का थंबनेल चिपका के व्यूज़ ले रहे हो, तो वो बहुत मिसलीड हो जाती है, मिसमैच हो जाता है। तो वैसी चीज़ें भी नहीं होनी चाहिए। आपकी थंबनेल, आपके कीवर्ड्स, टाइटल, टैग, सब चीज़ें रिलेटेड टू द टॉपिक्स होनी चाहिए सभी वीडियोस के ऊपर, ठीक है। तो ये चार पांच चीज़ें जो हैं गाइज, ये यूट्यूब वेरीफाई करता है जब आपके चैनल को रिव्यू करता है। यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट आपको दिखा देता हूँ इन पॉलिसीज़ का, और अगर आपको ये खुद भी देखनी हो तो आप गूगल पे जाइए, वहाँ पे मोनेटाइजेशन पॉलिसीज़ करके लिखोगे तो आपको ये वाले पेज पे आप पहुँच जाओगे। आप इनको बिल्कुल आराम से बैठ के ठंडे ठंडा पानी पीते हुए ना इसको आराम से पढ़ना, समझना, नहीं पता चलेगा ट्रांसलेट करके हिंदी में कर लो, फिर पढ़ो, समझो, ठीक है। तो ये चार पांच चीज़ें ही ऐसी हैं जो चेक होती है यूट्यूब में रिव्यू, और उसके बाद आपको मिल जाती है मोनेटाइजेशन। तो गाइज आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, कोई भी सवाल हो कमेंट में, अच्छी लगी हो तो भी कमेंट में पूछो मुझे, बताओ मुझे। और ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल के साथ बने रहें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर ज़रूर करें वीडियो को आगे अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी बेनिफिट हो। नेक्स्ट टाइम मिलेंगे किसी न्यू वीडियो में। बेल आइकन ज़रूर दबा लेना सब्सक्राइब करने से पहले। Bye bye, take care.
Intro.